तो ऐसी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए नीचे आप सभी को रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा होगा, उस पर क्लिक करके जो है आप हमारे चैनल के साथ बड़े आराम से जुड़ सकते हैं।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि व्हाट्सअप कैसे चलाते हैं। दोस्तों ये वीडियो जो है मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जो व्हाट्सएप की दुनिया पे नए हैं, मोबाइल की दुनिया में नए हैं और जिनको जो है व्हाट्सएप चलाते नहीं बनता है, फर्स्ट टाइम जो है व्हाट्सएप को वो ओपन कर रहे हैं, तो उनके लिए जो है मैंने ये पूरी वीडियो बनाई है और उम्मीद करता हूँ कि उनको जो है ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगेगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, कुछ भी कहना हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और चैनल अच्छा लगे तो चैनल को जो है आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों कुछ समय पहले जो है मैंने एक वीडियो बनाई थी, उस वीडियो में जो है मैंने ये बताया था कि व्हाट्सअप का अकाउंट कैसे बनाते हैं। पहली बार अगर आप व्हाट्सअप ओपन करते हैं तो वहाँ पे जो है आपसे क्या-क्या पूछता है, आपको क्या-क्या भरना होता है या व्हाट्सअप जो है कैसे बनाते हैं। तो इस टॉपिक के ऊपर जो है मैं एक वीडियो बनाया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा ना तो उस वीडियो का लिंक जो है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ पे क्लिक करके जो है आप उस वीडियो को देख सकते हैं। ठीक, तो हमारा जो है व्हाट्सअप पहले से ही एक्टिवेट है, पहले से ही चालू है। तो सबसे पहले जो हम व्हाट्सअप एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो जैसे ही ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार से जो है आपका व्हाट्सअप आपके स्क्रीन पे ओपन हो जाएगा। सबसे पहले जो है मैं ऊपर का लेआउट समझा देता हूँ। यहाँ पे जो है आपको चैट का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे स्टेटस का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे कॉल्स का ऑप्शन मिलता है। दोस्तों जैसे ही आप चैट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ना तो जितने लोगों से आपने चैट में बात की है या किसी ने आपको फ़ोटो भेजा है या किसी ने जो है आपको संदेश भेजा है, कुछ लिख कर भेजा है या किसी ने जो है आपको वीडियो भेजा है, तो उनकी लिस्ट जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं। इन लोगों ने जो है मेरे को बहुत सारी चीज़ें जो है भेजी है, या आपने जो है किसी को कुछ भेजा होगा ना तो उनका भी जो है नाम यहाँ पे दिखाई देगा। अभी मेरे में जो है तीन दिखाई दे रहा है, आप में जो है बहुत सारे यहाँ पे नीचे की तरफ और भी जो है कई दिखाई आपको देंगे। ठीक है, तो चैट में जो है कुल मिलाकर ये होता है कि यहाँ पे क्लिक करके जो है आप किसी को फ़ोटो भेज सकते हैं, वीडियो भेज सकते हैं, उससे जो है चैट में बात कर सकते हैं, वीडियो कॉल कर सकते हैं, वॉइस कॉल कर सकते हैं। सभी चीज़ें जो है आप यहाँ पे चैट में आने के बाद कर सकते हैं। यहाँ पे जो है आप सभी को स्टेटस का ऑप्शन मिलता है। स्टेटस में जो है लोग अपनी स्टेटस लगाते हैं। मान के चलिए किसी का बर्थडे है तो वो जो है अपने बर्थडे की फ़ोटो लगा देता है या अपने बर्थडे की वीडियो लगा देता है। तो स्टेटस में जो है एक प्रकार की स्टोरी जैसा जो है लगाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्लिक करके आप अपना स्टेटस लगा सकते हैं या दूसरों का स्टेटस देख सकते हैं। ठीक, उसके बाद जो यहाँ पे कॉल का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो कॉल के ऑप्शन पे जाकर आप ये देख सकते हैं कि आपने जो है किसको वीडियो कॉल की थी, किससे जो है वॉइस कॉल की थी, तो उसकी हिस्ट्री यानी उनकी जो है लिस्ट जो है आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। ठीक, अब दोस्तों हम जो है चैट से ही शुरुआत करेंगे। अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि अगर आपको किसी से चैट करना है, ठीक है, मान के चलिए आपको जो है मेरे से चैट करना है व्हाट्सअप से, तो सबसे पहला तो ये है कि हमारा जो मोबाइल नंबर होगा ना उसमें जो है व्हाट्सअप एक्टिवेट होना चाहिए। और दूसरा चीज़ ये है कि हमारा जो मोबाइल नंबर होगा वो आपके मोबाइल में सेव होना चाहिए। मान के चलिए मैं जो है अपने दोस्त से चैट में व्हाट्सअप से बात करने वाला हूँ, बात करना चाहता हूँ, तो हमारे दोस्त का नंबर जो है हमारे मोबाइल नंबर पे सेव होगा, तभी जो है हम उससे बात कर पाएंगे। यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखने के बाद जो हम उससे बात नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको सर्च का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे कर देना है क्लिक। और क्लिक करने के बाद जो आपका दोस्त है उसका नाम यहाँ पे लिखिए, जिस दोस्त से आप बात करना चाहते हैं, जिसका नंबर आपने सेव किया उसका नाम लिखेंगे ना तो उसका नाम जो यहाँ पे दिखाई देगा, वहाँ पे क्लिक करके जो है आप उससे बात कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं जो यहाँ पे लिख देता हूँ आर आई, यहाँ पे नहीं आ रहा है तो मैं रॉकी जो है यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। आर लिखा हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये रॉकी का नंबर जो है आ रहा है, मेरा दोस्त है। तो इसके पे जो है मैं क्लिक करूँगा तो कुछ इस प्रकार से जो है हमारे स्क्रीन पे लेआउट मतलब कि कुछ इस प्रकार से जो है ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आप क्लिक करके उसे संदेश से बात कर सकते हैं, वीडियो भेज सकते हैं, फ़ोटो भेज सकते हैं, सभी चीज़ें जो है यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक। तो मैं इसको बैक कर देता हूँ और यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है एक हमको मैसेज दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर भी जो है आप देख सकते हैं कि उधर से जो है कुछ फ़ोटो आया था, तो मैंने भी जो है यहाँ पे हाई लिख दिया है, फ़ोटो भेज दिया है, हेलो लिख दिया है, ठीक है। तो ये जो है मैं यहाँ पे आप क्लिक करके जो है इससे भी जो है सेम लेआउट जो है यहाँ पर भी जो है देखने को आपको मिल जाता है, ठीक। इसको भी जो है हम बैक कर देते हैं। अब चलिए जो है मैं आपको संदेश भेजकर, फ़ोटो भेजकर और कुछ वीडियो भेजकर जो है मैं आप सभी को दिखाने वाला हूँ। अब मान के चलिए हमको जो है रॉकी को भेजना है एक फ़ोटो और एक वीडियो, ठीक है। तो हम जो है यहाँ पे एक सर्च वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा आपको, यहाँ पे कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद जो हम आर लिखते हैं तो रॉकी का नाम नाम जो है यहाँ पे आ रहा है, तो हम क्लिक कर देते हैं, ठीक है। अब जो है यहाँ पे जो है मैसेज का ऑप्शन रहता है। अब यहाँ पे क्लिक करके जो भी आप बात लिखना चाहते हैं, हैप्पी लिख देता हूँ, हैप्पी, और यहाँ पे बी आई बर्थडे, ठीक है। लिखने के बाद जो है मैं यहाँ पे सेंड का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, ये ग्रीन कलर का, ठीक है। यहाँ पे क्लिक कर दूंगा तो ये देख सकते हैं कि हमारा संदेश जो है यहाँ से जा चुका है, ठीक। अगर आपको जो है मैसेज भेजना है, ठीक है, तो यहाँ पे क्लिक करके आप लिख सकते हैं, भेज सकते हैं। उसके बाद जो है मैं फ़ोटो भेजकर जो है आपको दिखाने वाला हूँ। अगर आपको फ़ोटो या वीडियो भेजना है तो यहाँ पे जो है ये वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर जो आपको कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद जो है अगर आप फ़ोटो क्लिक करके भेजना चाहते हैं तो यहाँ पे जो है आप कैमरे का ऑप्शन मिल जाता है, तो कैमरे से जो है जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट जो है आप फ़ोटो क्लिक करेंगे अपने कैमरे से और भेज देंगे। अगर पहले से कोई फ़ोटो सेव है और उसको भेजना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके जो है आप भेज सकते हैं।
तो चलिए जो मैं पहले से ही एक फ़ोटो हमारे मोबाइल पे सेव है तो हम गैलरी सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद जो है यहाँ पे हमको कोई फ़ोटो भेजना है तो इंस्टाग्राम पे ये वाली फ़ोटो दिखाई दे रही है, इस पर क्लिक कर देते हैं और ये फ़ोटो हमने सेलेक्ट कर ली। फ़ोटो के साथ अगर आप कुछ लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे जो है लिख सकते हैं। मैं लिख देता हूँ H E double O hello bro, ठीक है। लिखने के बाद अगर आपको भेजना है तो यहाँ पे सेंड वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे कर देना है आपको क्लिक। और क्लिक करेंगे तो ये देखिए फ़ोटो जो है हमारी यहाँ से जा चुकी है और वहाँ पे जो है यहाँ पे देख सकते हैं डबल टिक बन गया, मतलब वहाँ पे पहुँच भी गई है। अभी उसने देखा नहीं है लेकिन यहाँ से जो है हमने एक फ़ोटो भेज दी है, ठीक। और फ़ोटो के साथ हमने लिखा है हेलो ब्रो, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं कि वॉइस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करके जो है आप वॉइस रिकॉर्ड करके जो है भेज सकते हैं। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो वॉइस रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगा और जैसे ही आप इसको छोड़ेंगे तो वॉइस रिकॉर्डिंग जो है बंद हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आप वॉइस रिकॉर्ड करके भी जो है भेज सकते हैं। उसके बाद जो हम बैक कर देते हैं। बैक करने के लिए सिंपल बैक वाली बटन पे क्लिक करेंगे तो बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद जो है आप देख सकते हैं कि रॉकी का जो नाम है सबसे ऊपर दिखाई दे रहा है, क्योंकि अभी अभी जो है हमने उसी से बात की है। उसी प्रकार से जो है जी आ, कोई मैसेज भेजता है या किसी से आप मैसेज से बात करेंगे तो सबसे लास्ट वाला जो जिससे आप बात की है या जिसने भेजा है उसका नाम जो सबसे ऊपर और लास्ट में जो है नीचे आपको और सारे जो है लोगों का जो है यहाँ पे नाम या नंबर दिखाई देगा, ठीक है। अब उसके बाद जो है मैं आप सभी को ये बता देता हूँ कि स्टेटस कैसे लगाते हैं और कैसे देखते हैं। तो यहाँ पे स्टेटस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे कर देना है क्लिक। अब दोस्तों जिन लोगों का नंबर जो है आप अपने मोबाइल पे सेव करेंगे ना, उनका अगर वो अपने व्हाट्सएप में स्टेटस लगाएंगे तो उनका जो है आप स्टेटस देख सकते हैं, ठीक। अब जैसे एमडी गुरु या बेबी का जो है यहाँ पे हमने नवाम सेम सेव किया है तो इनका स्टेटस देखना चाहते हैं तो यहाँ पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि ये फ़ोटो जो है वीडियो इन्होंने लगाया है। वीडियो को प्ले नहीं करूँगा क्योंकि कॉपीराइट आ जाएगा। यहाँ पे मैंने स्वाइप किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि शिव जी का जो है यहाँ पे इन्होंने एक बढ़िया सा फ़ोटो लगाई है। फिर जो है मैंने यहाँ पे स्वाइप किया तो ये शुभम ने जो है एक वीडियो लगाई है, इसको भी जो मैं प्ले नहीं करना चाहता हूँ, सीधे बैक कर देता हूँ यहाँ पास से, ठीक। तो इस तरीके से जो है आप स्टेटस देख सकते हैं। उसके बाद जो है स्टेटस कैसे लगाएंगे तो माई स्टेटस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद जो यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे कर देना है क्लिक। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे परमिशन मांगेंगे तो अलाउ पे क्लिक कर देते हैं। और यहाँ से जो है अगर आप कोई वीडियो या कोई फ़ोटो आपके मोबाइल पे है तो इसको जो है थोड़ी सा हम स्वाइप ऊपर करते हैं। और यहाँ पे जो है आप पिछली वीडियो देख सकते हैं कि मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई थी। अब यही वाला जो है हम स्टेटस लगाना चाहते हैं, इस फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद जो है स्टेटस में कुछ लिखना चाहते हैं इस फ़ोटो के साथ तो यहाँ पे क्लिक करके जो है कुछ लिख भी सकते हैं। जैसे कि मैं लिख देता हूँ हेलो, ठीक है, लिखने के बाद जो यहाँ पे सेंड वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, ठीक, तो यहाँ पे क्लिक करके जो है आप अपने फ़ोटो का जो है स्टेटस यहाँ पे लगा सकते हैं। ये देखिए हमारा जो स्टेटस है वो लग रहा है, अभी जो है कंप्लीट हो चुका है, लग चुका है। ठीक, ये देखिए हमारा स्टेटस जो है कुछ इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों कुल मिलाकर ये है कि आप इस तरीके से जो है स्टेटस लगा सकते हैं। अगर किसी से बात करनी है तो चैट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और जिससे बात करनी है उसका नाम जो है यहाँ पे क्लिक करके सर्च करके फिर उसको सेलेक्ट करके और उससे जो है संदेश से बात कर सकते हैं। एक बार फिर से जो है मैं आपको एक फ़ोटो या वीडियो जो है सेंड करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो मैं कर देता हूँ क्लिक, ठीक है, इस बंदे को जो है मेरे को फ़ोटो भेजना है तो मैं जो है यहाँ पे क्लिक कर दिया। फिर उसके बाद जो है यहाँ पास नीचे की तरफ ये वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। गैलरी में चले जाते हैं। गैलरी में जाने के बाद जो है मैं ये वाली फ़ोटो जो है सेंड करके फिर से ये वाली फ़ोटो जो है सेंड करके दिखा देता हूँ। ठीक, तो ये ब्लैक कलर की एक फ़ोटो थी, मैंने जो यहाँ पे सेंड कर दी है। तो दोस्तों कुल मिलाकर इस तरीके से जो है ना आप व्हाट्सअप चला सकते हैं। एक दो बार जो है आपको घर में बैठकर ट्राई करना है। सबसे पहले जो है आप हाय हेलो लिख कर जो है भेजिएगा, इससे जो है आपका कॉन्फिडेंट बढ़ेगा और आपको जो है भेजने में आसानी होगी। एक दो दिन चलाएंगे तो बड़े आराम से जो है कुछ ना कुछ आप सीखेंगे। पर डे जो है पाँच मिनट दस मिनट अगर आप व्हाट्सअप आप चलाते हैं तो कुछ दिनों के बाद जो है पंद्रह से बीस दिनों के बाद जो है आप इसमें एक्सपर्ट हो जाएंगे और आपको जो है व्हाट्सअप चलाने बनने लगेगा। ठीक है, तो इसमें जो है आपको डरना नहीं है। सबसे पहले तो यहाँ पे आना है, आने के बाद जो किसी को कुछ ना कुछ जो है हेलो हाय लिखना ही है। ठीक है, हेलो हाय लिखते रहेंगे तो आपका जो है कॉन्फिडेंट लेवल जो है बढ़ेगा। फिर उसके बाद जो है आप व्हाट्सएप चलाना सीख जाएंगे। दोस्तों व्हाट्सएप चलाने से कोई भी जो है पैसा नहीं कटता, जब तक जो है आपसे आपका मोबाइल नंबर या खाते के बारे में या ओटीपी नहीं पूछेगा ना, तब तक जो है व्हाट्सअप, जब तक आप इसमें यूपीआई ऐड नहीं करेंगे तब तक जो है आप पैसा नहीं भेज सकते किसी से, किसी को। ठीक है, बस आपका पैसा नहीं कटेगा, ये बात ध्यान रखिएगा ना आपका मोबाइल ख़राब होगा। ठीक, अगर व्हाट्सअप ख़राब भी हो जाता है तो डिलीट करके फिर से इंस्टॉल करके फिर से जो है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो डरने वाली कोई बात नहीं है, एक बार दो बार ट्राई करेंगे तो आपको जो है यहाँ पे बनने लगेगा। तो दोस्तों कुल मिलाकर इस वीडियो में केवल इतना ही था। उम्मीद करता हूँ कि ये जो वीडियो थी वो आपको अच्छी लगी होगी। पसंद आए तो लाइक करिएगा, कुछ भी कहना हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। कुछ चीज़ें जो है मेरे से यहाँ पे छूट गई हैं तो उनके ऊपर जो है मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।